दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। क्या आप जानते हैं, अगर आपने ये काम कर लिया तो पीढ़ियों तक खत्म नहीं होगा आपका धन और सम्मान। जी हाँ, घर के मुख्य दरवाजे के आगे पीछे कर लें ये totka और आपकी पीढ़ियों तक खत्म नहीं होगा धन और सम्मान। vastu shastra के अनुसार अगर आपके घर में सुख शांति की कमी हो, धन नहीं आ रहा हो, घर के सदस्यों में एकता की कमी हो, नौकरी व्यापार में परेशानी आ रही हो, तो सरल सा ये totka कर लें घर के मुख्य दरवाजे के आगे और पीछे। इस उपाय से घर में सुख शांति आने के साथ साथ धन की प्राप्ति होगी। घर के मुख्य दरवाजे के अंदर और बाहर की ओर गणेश जी की दो प्रतिमाएं इस तरह लगाएं कि उनकी पीठ एक दूसरे से जुड़ी रहे। ऐसा करने से घर की सभी बाधाएं दूर होने लगती हैं। घर के मुख्य द्वार के ईशान कोण में तुलसी का पौधा रखें, रोज उसमें जल अर्पित करें और शाम के समय घी का या तिल का दीपक जलाएं। ग्यारह बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय mantra का जाप करें। इससे अचानक घर में धन में तेजी से वृद्धि होगी। पूरब दिशा या उत्तर दिशा में तुलसी का पौधा लगाकर उसकी नियमित पूजा करने से घर के सदस्यों में आत्मविश्वास और एकता बढ़ती है। घर में अगर किसी भी प्रकार का वास्तु दोष हो तो घर की छत पर तुलसी का पौधा लगाएं। साथ ही घर में आकाशीय बिजली गिरने का भी भय नहीं रहता अगर आप ये काम करते हैं तो। घर में किसी भी प्रकार का वास्तु दोष हो तो बचने के लिए घर के ईशान कोण में पांच तुलसी के पौधे लगाएं और नियमित उनकी सेवा करें। पूजा घर में किसी भी देवी देवता की एक से अधिक मूर्ति या चित्र ना लगाएं। किसी भी दो देवता की तस्वीरें इस प्रकार ना लगाएं कि उनका मुख आमने सामने हो। ऐसे देवी देवताओं के चित्र कभी भी नैऋत्य कोण में नहीं लगाने चाहिए, नहीं तो कोर्ट कचहरी का मामला आ जाता है, उलझ जाते हैं। और दोस्तों, दक्षिण की दीवार पर कभी भी दर्पण ना लगाएं। दर्पण हमेशा पूरब या उत्तर दिशा की दीवार पर लगाएं। घर की तिजोरी का मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर रखने से घर में धन की कमी कभी नहीं होगी। और आपको बता दें कि घर में आने वाले मेहमान या घर में रहने वाले सदस्य कभी भी घर के ठीक सामने जूते चप्पल ना उतारें। इससे बिना बुलाए नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश आपके घर में होता है। जूते चप्पल घर के बाहर दरवाजे से थोड़ा सा दूर रखें। जितना हो सके अपने घर में या घर के दरवाजे के सामने हरियाली रखें, सूखे पेड़ पौधे ना रखें। ऐसा करने से आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी, घर हमेशा हरा भरा रहेगा। और घर के मुख्य दरवाजे के पीछे किसी भी प्रकार की भारी वस्तु नहीं रखनी चाहिए और ना ही चाबियां, कैलेंडर या कपड़े टांगने चाहिए। तो दोस्तों, ये कुछ विशेष उपाय हैं जो अगर आप कर लें तो आपके घर में धन साथ ही साथ सुख समृद्धि भी बढ़ने लगती है। ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए chamatkari totke.